नमस्कार दोस्तों, thedynamiceducation में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो, पिछले क्लास में हमने पढ़ा था कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस, उसका हमने एप्लीकेशन देखा, उसमें हम क्वेश्चन करेंगे। जब ये टॉपिक ख़त्म कर लेंगे इसके बाद हम क्वेश्चन करेंगे उस पर, और उसके बाद फिर हम और कुछ इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे, एनर्जी कंजम्पशन कैसे होता है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, और फिर हम इस सेशन को एंड करेंगे। ओके, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम पढ़ते हैं work done by current. Current के द्वारा वर्क डन कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इसका फॉर्मूला कैसे पता किया जाए। तो एक बात जानते हो वर्क डन क्या होता है। वर्क डन का मतलब होता है force into displacement. Force into displacement हमने पढ़ा है मैकेनिक्स में, ठीक है, आप नाइन्थ में पढ़े होंगे आ, कि force into displacement work done कहलाता है। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमने ये देखो सारा फिनोमेनन हम एक्सप्लेन कर रखे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि मैं आप, आप पहले का वीडियो देखें फिर आप इसको देखें। मैंने सारा समझा रखा है कि एक, एक करंट के थ्रू जो चार्ज होता है वो वर्क डन कैसे करेगा। तो हम जानते हैं कि एक मैं दोबारा से थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये सेल यहाँ पे हमने रेजिस्टेंस लगाया, ये क्या करेगा, ये सेल से चार्ज जो है एनर्जी लेकर जाएगा, ये चार्ज एनर्जी लेकर जा रहा है, जा रहा है, और ये क्या करेगा, और ये फिर यहाँ पे जाकर यहाँ पे इसके साथ इसके जो रेजिस्टेंस है इसके साथ धक्का मुक्की करेगा। क्या करेगा, इसके साथ उसके साथ लड़ाई करेगा, मतलब उसको वाइब्रेट कराएगा, आगे की ओर पुश करेगा। तो ये जो ये इधर से जो चार्ज निकल कर जा रही है ये इसको धक्का देना चाहती है, लेकिन ये जो रेजिस्टेंस है ये भी कोई इसके पास जो मॉलिक्यूल्स है वो भी कम नहीं है, तो वो भी इसको धक्का लगाना चाहती है, ठीक है। और इसी क-, इसी कारण क्या होता है कि इसकी एनर्जी ज़्यादा होता है, ये जो बैटरी से इलेक्ट्रॉन निकल के जा रही है, ये चार्ज जो जा रही है इसकी पावर ज़्यादा है, तो ये इसको, अ, आगे की ओर पुश करते चला जाएगा, फिर आगे जाएगा, फिर एक इसका मॉलिक्यूल्स मिलेगा, फिर उसको धक्का देगा, फिर मॉलिक्यूल्स मिलेगा, धक्का देगा। तो इस तरह से आप देख रहे हैं क्या कि ये फोर्स अप्लाई कर रहा है, ये जो वाला जो चार्ज आ रहा है वो फोर्स अप्लाई कर रहा है, उसके कारण क्या हो रहा है, इसकी डिस्प्लेसमेंट हो रही है, ये अपने आप को आगे बढ़ा रहा है। तो डैट मीन्स यहाँ पे हमने दो चीज़ पढ़ा था कि वर्क डन क्या होता है, work done per unit charge ही क्या कहलाता है, वोल्टेज। ये तो हमने पढ़ा था, ये हमने फॉर्मूला पढ़ रखा है ना कि वोल्टेज क्या होता है, वोल्टेज होता है work done per unit charge. एक यूनिट चार्ज, ये चीज़ देखो जैसे मैंने, मैंने समझाया था तुम्हें कि ये जैसे ट्वेल्व किलो, ट्वेल्व वोल्ट का बैटरी है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ट्वेल्व वोल्ट का बैटरी, इसका मतलब ये यहाँ से जब एक बार इधर से इधर चार्ज फ्लो कर जाएगी तो ये कितना काम करके देगा, ट्वेल्व जूल काम करके देगा, ट्वेल्व जूल काम करके देगा। मतलब एक इलेक्ट्रॉन, एक, अ, चार्ज, एक चार्ज यदि एक कूलम्ब चार्ज यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट फ्लो कर जाती है तो वो कितना एनर्जी देता है, एक जूल। तो इसी तरह से ये बारह वोल्ट का बैटरी है तो बारह जूल काम करके देगा। हाँ, बारह जूल से ज़्यादा दे सकता है कब, जब आपका नंबर ऑफ जो चार्ज है वो दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो। तो इस तरह से इसमें मल्टीपल पाँच चार्ज, यदि पाँच चार्ज यहाँ से लेकर निकलेगा और सबके पास बारह वोल्ट होगा तो वो कितना काम करके देगा आपको, बारह पच्चीस साठ जूल का काम करके देगा। ओके, तो इस तरह से हमने पढ़ा था कि work done, work done per unit charge, per unit charge, एक चार्ज के द्वारा कितना वर्क डन किया जा रहा है, यही कहलाएगा वोल्टेज, यही कहलाता है आपका वोल्टेज। तो आप यहाँ से देखो वोल्टेज, यदि हम वर्क डन निकालना चाहें डब्लू, तो डब्लू क्या निकालेंगे, तो डब्लू इक्वल टू हो जाएगा V into Q, V into Q. अब जो ये जो वर्क डन है वो डिपेंड करता है यहाँ पे कि आपका जो ये जो मेन इसका जो आप कंपलसरी फैक्टर बोल सकते हैं कि वर्क डन तभी करंट कोई कर पाएगा जब उसको रेजिस्टेंस मिलेगा, अदरवाइज वो नहीं कर पाएगा। समझ में आया? मतलब कंपलसरी फैक्टर क्या हो गया इसके लिए, कंपलसरी फैक्टर इसके लिए हो गया रेजिस्टेंस। ठीक है, रेजिस्टेंस इसके लिए कंपलसरी फैक्टर हो गया। यदि रेजिस्टेंस नहीं होगा, आप सोचो तो इसको हमने क्या, इसको कैसे डिनोट करते हैं, रेजिस्टेंस को ऐसे लिखते हैं। यदि ये बीच में नहीं होगा, अब ये रेजिस्टेंस को आप लोड बोलो, ठीक है, लोड, ठीक, तो इसको हम या कोई ऐप यहाँ पे आपका कोई बल्ब हो सकता है, कोई फ्रिज हो सकता है, इस तरह से ये रेजिस्टेंस, आपका जो बल्ब है वो भी एक रेजिस्टेंस है, फ्रिज है वो भी एक रेजिस्टेंस है। तो यदि आप बीच में जैसे मान लो कि आपने कोई सर्किट बनाया और उसमें कोई एप्लीकेशन ही नहीं लगाया, मतलब आपने बीच में ऐसे सर्किट बना दिया, बस ऐसे बीच में ऐसे बल्ब आपने बैटरी लगाया, बैटरी इधर से इधर, और ये फिर आपने और आपने यहाँ से इसको कनेक्ट कर दिया, तो क्या ये कोई का वर्क होगा? नहीं, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। आपको यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस लगाना ज़रूरी होगा, एप्लीकेशन लोड लगाना ज़रूरी होगा। हम देखेंगे जब हम शॉर्ट सर्किट पढ़ेंगे तो उसमें हम पढ़ेंगे कि यदि आप डायरेक्ट प्लस माइनस को कनेक्ट कर दोगे तो आपका काम नहीं बनेगा, ओके, ठीक है। तो वर्क डन के लिए हमारा कंपलसरी फैक्टर कौन हुआ? लोड। आपको रेजिस्टेंस देना बहुत ही कंपलसरी है वहाँ पे। तो चलिए वर्क डन का फॉर्मूला एक हमने पढ़ा कि वोल्टेज और मल्टीप्लाई बाय चार्ज होता है। यदि आपको आ, किसी सर्किट का वोल्टेज पता है और उसमें कितना चार्ज फ्लो कर रहा है तो आप वर्क डन पता कर सकते हो। बट एक और फॉर्मूला हमने पढ़ा है क्या, क्यू को यहाँ से हम हटा सकते हैं। क्यू को कैसे हटा सकते हैं, हमने पढ़ा है क्या कि क्यू इक्वल टू क्या होता है, या आप ऐसे बोल सकते हो कि charge flow per unit time ही क्या कहलाता है, करंट आई। ये भी हमने पढ़ाया है आपको, ठीक है।
Charge flow per unit time, किसी क्रॉस सेक्शन से इस, ये हमने क्रॉस सेक्शन लिया, इससे कितना एक यूनिट टाइम में, एक सेकंड में कितना चार्ज यहाँ से फ्लो कर गया, यही कहलाता है करंट। ठीक है, ये सब सब हमें हमने डिस्कस कर रखा है, आपको पूरा लेक्चर देखना पड़ेगा तभी आपको ये सब क्लियरिटी होगा। तो Q अपॉन टी आई होता है, यहाँ से हम Q का वैल्यू क्या लिखेंगे, Q का वैल्यू लिखेंगे I into T, simple I into T. तो अब I into T, तो अब इस W की जगह पे आप इसको रख दीजिए, W सॉरी W की जगह नहीं, Q की जगह पे V into what is this, I into T, I into T. तो ये हो गया वर्क डन। अब देखो वर्क डन किस पे डिपेंड कर रहा है, तो वर्क डन डिपेंड कर रहा है वोल्टेज पे, आई पे और टाइम पे। वोल्टेज पे, आई पे और टाइम पे। टाइम पे क्यों? क्योंकि भैया टाइम भी तो इम्पोर्टेंट फैक्टर है। आप मान लो कि आपके घर में आपने पंप लगाया, ठीक है, मोटर लाया पानी ऊपर चढ़ाने के लिए, और उस मोटर से आपने, उस मोटर को आपने मान लो आपके घर में कितने आ रहा है, इसकी 220 वोल्ट आ रही है, वोल्टेज आपको पता है आपके घर में, ठीक है, 220 टू 240 होता है। और करंट मान लो ये 2 एम्पियर करंट ले रहा है, अब 2 एम्पियर करंट ले रहा है तो ये तो वर्क डन तो करेगा। यदि आप twenty two twenty into two से मल्टीपल करोगे तो भी आपको क्या मिलेगा, तो भी आपको वर्क डन मिलेगा। लेकिन टाइम क्यों? क्योंकि एक बताओ, आपने इसको 2 घंटे चलाया और एक आपने 4 घंटा चलाया, तो वर्क डन किसका ज़्यादा होगा, जिसका 4 घंटा चलाया। तो इसका मतलब हमारा टाइम भी इसमें मल्टीपल फैक्टर में आएगा, क्योंकि टाइम पे भी डिपेंड करेगा वर्क डन। यदि आप 4 घंटा कल चलाओगे तो ये ज़्यादा वर्क डन, मतलब ज़्यादा वर्क डन देगा। वर्क डन का मतलब यहाँ पे ज़्यादा एनर्जी लेगा, ये ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करेगा, और एनर्जी लेगा तभी तो ये फिर एनर्जी देगा। और ये एनर्जी कैसे देता है पंप? पंप क्या एनर्जी देगा आप बताइए। इसको आप एनर्जी किस फॉर्म में दे रहे हैं, इलेक्ट्रिकल फॉर्म में, लेकिन ये काम करके दे रहा है किसके, मैकेनिकल फॉर्म में। मैकेनिकल फॉर्म में का मतलब ये क्या करेगा, यहाँ से पाइप के थ्रू यहाँ पे आपके टैंक में पानी पहुँचाएगा, ये आपके टैंक में ये पानी को पहुँचाएगा। तो पानी को पहुंचाने मतलब अभी इसमें हमने मैकेनिकल एनर्जी निकालेंगे, मतलब हम जानते हैं कि जब कोई ऊंचाई पे चीज़ होता है उसमें पोटेंशियल एनर्जी होता है, मतलब यहाँ पे जो वर्क डन मिलेगा वो किस फॉर्म में मिलेगा, पोटेंशियल के फॉर्म में मिलेगा, पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में। तो हमने जानते हैं कि वो डिपेंड करेगा कि कितना मास को ये पहुंचा रहा है, एम ग्रेविटी, ग्रेविटी तो कांस्टेंट होता है, और कितनी हाइट तक पहुंचा रहा है, इनटू हाइट, ठीक है, इनटू हाइट। और इसको टाइम से हम मल्टीपल कर देंगे, इसको टाइम से मल्टीपल कर देंगे, भाई 4 मिनट चलाया, 4 सेकेंड चलाया, 4 घंटे चलाया, तो जितना घर से मल्टीपल करोगे उतना ही ज़्यादा ये क्या करेगा, पानी को ऊपर चढ़ाएगा जितना देर मोटर आप चलाओगे। तो इसका मतलब यहाँ पे ये पोटेंशियल एनर्जी में, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गया।
तो हमने ये पढ़ा कि इलेक्ट्रिकल फॉर्म से किसमें चेंज हो गया, ये मैकेनिकल फॉर्म में, और हमने मोटर को दिया था इलेक्ट्रिकल फॉर्म में, मतलब हमने एनर्जी दिया, ये इसने वर्क डन किया। वर्क डन कितना किया मोटर ने, तो आपने जितना वोल्टेज दिया और इसका करंट कितना है, इस टू एम्पियर का मोटर है तो टू एम्पियर, और इसको कितना देर चलाया आपने, कितना टाइम तक चलाया, तो यही कहलाता है वर्क डन। ठीक है, अब वर्क डन ही आपको ही हम क्या बोलते हैं, जो वर्क ही होता है क्या, work is a form of energy. तो डैट मीन्स यहाँ पे जो वर्क डन होगा वो किस फॉर्म में हो रहा है, एनर्जी के फॉर्म में। आप देख भी सकते हैं ये पानी स्टोर हो रहा है ऊपर, मतलब पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर हो रहा है। तो यहाँ पे एनर्जी का कन्वर्जन आपने देखा। अब आप देखिए, और ये जो वर्क डन होता है वो कन्वर्ट होता है, आ, मैं पढ़ाऊँगा फिर हीट में कैसे कन्वर्ट होता है ये भी मैं पढ़ाऊँगा। तो अब आते हैं पावर पे। फिर पावर क्या है, वर्क डन क्या है और पावर क्या है, दोनों में आपको डिफरेंस क्लियर होना जो बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो आइए बच्चों पावर पढ़ते हैं। पावर क्या होता है, तो देखो पावर जो है वो भी एक वर्क डन ही है, लेकिन, लेकिन यदि आप इसको पर सेकेंड पर टाइम, मतलब ये एक यूनिट टाइम से आप इसको रिलेट कर देंगे तो ये क्या कहलाएगा, पावर। जैसे आप एक जनरल मीनिंग समझिए कि आप कोई काम करते हैं, जैसे आप एक स्टूडेंट हैं तो आप पढ़ेंगे, ठीक है, तो पढ़ना आपका काम है, ये आपकी वर्क डन है, ये आप वर्क डन करोगे। लेकिन, लेकिन अब वर्क, ये पावर कब काम में आता है, तो पावर काम आता है, याद रखिएगा पावर कभी भी हमेशा कंपैरिजन के लिए काम आता है। क्या करते हैं हम इसे, कंपेयर करते हैं। जब हम कंपेयर करते हैं ना तब हमें पावर की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, आप पढ़ाई कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो, करते रहो, करना भी चाहिए, लेकिन, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आता है, एक और पढ़ाई कर रहा होगा, ठीक है, कोई और आपके घर में पढ़ाई कर रहा होगा, अब ये भी पढ़ाई कर रहा है, ये भी पढ़ाई कर रहा है, ये भी पढ़ाई कर रहा है, सब पढ़ाई कर रहा है, तो फिर हम कैसे कैलकुलेट करेंगे किसकी वर्क डन किसका ज़्यादा है, कैसे कैलकुलेट करें। तो हम यहाँ पे क्या फैक्टर लेकर आए, पावर। पावर को हमने किससे रिलेट किया, टाइम से रिलेट किया। मैंने बोला कि देखो यदि आपकी आ, ये यदि जो ए बंदा है वो यदि पूरे दिन में चार घंटा पढ़ता है, चार घंटा पढ़ता है, ठीक है, ये छः घंटा पढ़ता है, ये आठ घंटा पढ़ता है, तो हमने समझ, हमें समझ में आया कि काम तो सब कर रहा है, काम तो सबका है, वही काम है किसका, पढ़ाई का ही काम है सबका, वर्क डन सब कर रहे हैं, तीनों मिलकर वर्क डन ही कर रहे हैं, ये भी, ये भी, ये भी, लेकिन यहाँ पे पावर किसका ज़्यादा होगा, जो ज़्यादा टाइम तक पढ़ाई करेगा, जो ज़्यादा टाइम तक पढ़ाएगा उसकी क्या होगा, पावर ज़्यादा होगा। ओके, सो डैट मीन्स हम यहाँ से ये चीज़ और एक और इसको एग्जांपल से समझो। जैसे आपकी ये गाड़ी है, ये जा रही है, ये पाँच मीटर की दूरी तय करती है पाँच सेकेंड में, ठीक है। तो हम बोलेंगे इसने वर्क डन किया, वर्क डन किया, इसमें कुछ फोर्स होगा, इसने अप्लाई किया, डिस्प्लेसमेंट हुआ, इसने वर्क डन किया, बिल्कुल सही है, वर्क डन किया। एक और, एक और गाड़ी है, ठीक है, एक और गाड़ी है, बाइक है, और इसने पाँच मीटर दूरी तय करने में इसने लगा दिया दस सेकेंड, ठीक है, इसने भी वर्क डन किया। ऐसा था नहीं कि इसने बैठ एक ही जगह खड़ा रहा, इसने भी जब डिस्प्लेसमेंट हुआ, फोर्स लगा, तो इसने भी वर्क डन हुआ। अब बताइए इन दोनों में, अब यहाँ काम आता है पावर, यहाँ काम आता है पावर कि आप बताइए कौन पावरफुल है। तो भैया सिंपल से जो जब कम कम टाइम में ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगा वो ज़्यादा पावरफुल होगा। तो हमने टाइम से रिलेट किया ना, टाइम से रिलेट किया, डेट मीन्स आप ध्यान रखिएगा कि जब भी हम कोई चीज़, दो चीज़ को कंपेयर करने के लिए काम आता है तो वहाँ पे कौन आता है, पावर। हम पावर से कंपेयर करते हैं और हम टाइम से रिलेट करते हैं। तो पावर का फॉर्मूला होता है बच्चों, आप जैसे ऐसे समझो, पावर का formula work done upon time. और ये कैसे आता है कि भाई आपने टी सेकेंड में, टी टाइम में, टी टाइम में आपने डब्लू वर्क डन करा लिया किसी मशीन से, तो एक सेकेंड में कितना कराओगे आप, डब्लू अपॉन टी। और जो एक सेकेंड में काम होता है, यूनिट टाइम में जो होता है, वही हम कह, उसी को हम कहते हैं पावर, उसी को हम कहते हैं पावर। तो पावर का फॉर्मूला आप ध्यान रखिएगा कि वर्क डन सब करता है, लेकिन पर यूनिट टाइम में कितना कर रहे हो यही तो पावर कहलाएगा। एक बच, एक बच्चा जैसे यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व आपने एग्जामिनेशन लिया, चलो मैंने एग्जामिनेशन लिया इन तीनों को, और एक बंदा जो है वो मैंने टाइम लिमिट रख रखा है एक घंटा, किसी ने ट्वेंटी सेकेंड ट्वेंटी मिनट में ही क्वेश्चन सॉल्व कर दिया, कोई आधा घंटा लगा रहा है, कोई चालीस मिनट लगा रहा है, तो पावर किसकी ज़्यादा है, ज़्यादा है, एफिशिएंसी किसकी ज़्यादा होगी, जो कम टाइम में क्वेश्चन को सॉल्व कर देगा, ठीक है। अब इफि हाँ सॉरी इफिशियंसी नहीं बोल सकता हूँ, पावर बोल सकता हूँ कि इसकी पावर ज़्यादा है। इफिशियंसी डिपेंड करा कि यदि इसकी क्वेश्चन का क्वेश्चन जो है कितना करेक्ट है कितना गलत है, यदि हो सकता है ये सारा ऐसे ही लिख दिया हो, गलत गलत लिख दिया हो, तो उसकी इफिशियंसी कम हो जाएगी। समझ में आ गया। अब हम इफिशियंसी का भी बात करेंगे अभी, अभी जस्ट इसके बाद हम इफिशियंसी पे ही आएंगे। तो ये चीज़ आपको क्लियर हुआ कि power work done upon time. तो अब यहाँ पे ये तो चलो हमने जनरल फार्मूला पढ़ लिया, अब हम इलेक्ट्रिकल की बात करें, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की जब हम पढ़ रहे हैं, यहाँ पे पावर क्या हो जाएगा, तो आप वर्क डन का यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए, जो V, V into I into T जो है, यहाँ पे टी रख दीजिए, यहाँ नीचे भी टी है, टी से टी कैंसिल हो जाएगा भैया, तो क्या आ जाएगा इसका फॉर्मूला, we into आई आ जाएगा, ठीक है। तो ये पावर का फॉर्मूला ध्यान रखिएगा, we into I, okay. तो ये जो है, और इसका यूनिट क्या होगा बताइए, इसका यूनिट होगा पावर का यूनिट होता है joule per second, joule per second. Joule किसका? वर्क डन का, और सेकेंड किसका? टाइम का। तो जूल पर सेकेंड होता है इसका यूनिट। और इसी को हम एक नया नाम देते हैं, एक हमारे साइंटिस्ट थे जेम्स वॉट, उसी उन्हीं के ऑनर में हम इनको इसका यूनिट क्या रखे, वॉट. ठीक है, तो पावर का यूनिट क्या होता है, वॉट. अब हम इसको कैलकुलेट करके देखते हैं कि कैसे इसे हम कैलकुलेट किया जाता है। सो इसको हम कैलकुलेट करते हैं इस तरह से, आप समझिए कि आपने मार्केट गए, मार्केट से लेकर आए हंड्रेड, हंड्रेड वॉट का बल्ब लेकर आए आप, ठीक है, हंड्रेड वॉट का बल्ब लाए और इसको आपने टू आवर्स तक ऑन रखा, टू आवर्स तक इसको ऑन रखा। अब आपसे पूछा जाए कि बताइए इसने वर्क डन कितना किया, यहाँ पे वर्क डन देखो, अब आप सोचोगे कि सर वर्क डन यहाँ पे कैसे होगा, वर्क डन बल्ब कौन सा वर्क डन करेगा, बल्ब भी वर्क डन करता है, फ्रिज भी वर्क डन करता है, ये वर्क डन करता है तभी तो ये ग्लो करता है, और वो फिर वो जो ग्लो लाइट के फॉर्म में होता है वो हीट के फॉर्म में फिर वो एनर्जी में मिल जाता है। हमारे, हमने पढ़ा है law, law of conservation of energy. तो ये वर्क डन कितना करेगा, वर्क डन का मतलब, वर्क डन का मतलब यहाँ हुआ कि ये एनर्जी कितना कंज्यूम करेगा। कहने का मतलब आप इसको इस सेंस में समझिए कि इतना, ये यदि आपसे पूछा जाए कि ये बल्ब कितना वर्क डन करेगा तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि वर्क डन कैसे करेगा ये। वर्क डन का मतलब यहाँ पे होगा कि ये कितना एनर्जी कंज्यूम करेगा। तो बताइए वर्क डन का फॉर्मूला हमें जानते हैं, हमने पढ़ा क्या। अब देखिए वी आई जो है, वी आई जो है, यहाँ से ये भी आप नोट कर लीजिएगा कि वर्क डन का एक और फॉर्मूला हो जाएगा क्या, वी आई की जगह पे आप क्या रख दोगे, वी आई की जगह पे पी रख दें, हम पी रख दें तो पी इंटू टी हो जाएगा ना, तो पी इंटू टी भी क्या कहलाता है, वर्क डन। मतलब पावर को यदि टाइम से मल्टीपल कर देते हो तो भी कहलाएगा वर्क डन। ओके, तो किसी के अंदर पावर इतना है और वो कितना घंटा काम करता है तो उतना वर्क डन करके दे देगा आपको। सिंपल, आप या ऐसे लॉजिक याद रखिए। तो आपको तीन फॉर्मूले हमने यहाँ पे ड्राइव कराए। एक तो देखो वोल्टेज का फॉर्मूला डब्ल्यू अपॉन क्यू होता है, ये तो पहले से हमें पता था, यहाँ से हमने वर्क डन का लिख लिया, ये भी आपको पता था पहले से। आई का फॉर्मूला हमें पता था, करंट क्या होता है, क्यू अपॉन टी होता है, ये भी हमने पहले समझाया था। इसी से हमने फिर यहाँ पे बस जस्ट इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर दिया, क्यू का वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिया, तो हमें एक नया फॉर्मूला मिला कि W equal to V into I into T. यदि आपको वोल्टेज और करंट पता है तो आप उसका वर्क डन निकाल सकते हो किसी भी डिवाइस का, कि कितना वो एनर्जी करके आपको देगा, काम करके देगा। फिर हमने पावर का समझा, पावर को हमने देखा डब्ल्यू अपॉन टी होता है, डब्ल्यू का वैल्यू यहाँ रख दिया तो हमें एक फॉर्मूला मिल गया P equal to voltage into current, voltage into current. Okay, तो अब वोल्टेज इंटू करंट जो है, आ, इसी को हमने ये V into आई को ही हमने यहाँ पे इस वर्क डन में थोड़ा सा फिर से रीअरेंज कर दिया, P रख दिया, तो एक नया फॉर्मूला हमें मिल गया। यदि वर्क डन आपको मान लो वोल्टेज और करंट बिल्कुल नहीं दे रखा है, यदि पावर गिवन है तो भी आप वर्क डन निकाल सकते हैं। जैसे हम इस बल्ब का निकालेंगे कैसे, हंड्रेड वॉट का बल्ब है, टू आवर्स हमने उसको जलाया, तो वर्क डन ये एनर्जी कितना लेगा, कंज्यूम करेगा, तो वर्क डन पावर हंड्रेड वॉट, ठीक है, इंटू टू, into two hours. अब आप बताइए कि ये जो वॉट है वो ऐसा यूनिट है, हमारा आवर्स जो है वो ऐसा यूनिट नहीं है, ऐसा यूनिट नहीं है। ऐसा यूनिट कौन है टाइम का, आप ध्यान रखिएगा, यूनिट का ज़रूर ध्यान रखिएगा, ऐसा यूनिट है सेकेंड, ठीक है। वैसे तो टाइम का बहुत सारा यूनिट होता है, जैसे आवर्स होता है, दिन हो गया, वीक हो गया, मंथ हो गया, सबको कैलकुलेट कर सकते हो आप। एक पूरी ईयर भी एक टाइम ही, टाइम को ही डिनोट करता है, ठीक है। लेकिन हमारा ऐसा यूनिट कौन है, सेकेंड। तो हम यहाँ पे ऐसा यूनिट लेंगे तो हमें टू आवर्स को चेंज करना होगा। तो hundred into what is this, क्योंकि यहाँ पे सेकेंड ही था ना हमारा, तो हम इसको टू आवर्स को लिखेंगे, लिखेंगे तो कितना हो जाएगा बताइए, एक घंटा में छत्तीस सौ सेकेंड, तो दो घंटे में कितना हो जाएगा, बहत्तर सौ सेकेंड। ओके, बहत्तर सौ सेकेंड हो जाएगा। तो हम इसे क्या लिखेंगे, बहत्तर पे कितना हो जाएगा, चार जीरो हो जाएगा। समझ में आया? तो यही आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा work done joule. Work done किसमें, तो जूल में आ गया, ठीक है। अब ये क्या है, नंबर क्या होता है, बड़ी बड़ी यूनिट होती है, तो इसको हम थोड़ा सा शॉर्ट करने के लिए हमने जो हमारे साइंटिस्ट थे उन्होंने इस यूनिट को थोड़ा सा और ब्रीफ कर दिया। तो इन्होंने क्या बोला कि एक किलो जूल में कितना होता है, हज़ार जूल होता है, ठीक है। ये आप जानते भी होंगे, एक किलो जूल में हज़ार जूल होता है। ये सब आप यूनिट जो हम बता रहे हैं ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ही ज़रूरी होता है। यूनिट नहीं ध्यान रहेगा, आपको कॉन्सेप्ट आता है और आप एग्जामिनेशन में सॉल्व नहीं कर पाओगे, आंसर गलत हो जाएगा। तो आपको एक भी चीज़ मिस्टेक नहीं करना है। तो वन किलो जूल में इतना होता है, तो आप यहाँ पे हज़ार से हटा दीजिए यहाँ से, तो इन तीन जीरो हटा दीजिए तो वो किलो जूल बन जाएगा। तो ये आ जाएगा सेवन ट्वेंटी किलो जूल भी हम इसे लिख सकते हैं, और यही हमारा ज़्यादातर यूज होता है प्रैक्टिकली, ये किलो जूल ही हम यूज करते हैं। तो मतलब एक बल्ब यदि हंड्रेड what का है, उसको दो घंटे जलाते हैं तो वो कितना एनर्जी लेगा, वो एनर्जी लेगा हाँ seven twenty kilo joule, seven twenty kilo joule energy लेगा। समझ में आया? तो ये इस तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं वर्क डन यदि आपको पावर गिवन है तो। अब आता है, एक बात आता है इफिशियंसी। अब बात आती है किसकी, इफिशियंसी की, कि इफिशियंसी क्या होता है। सो देखो इफिस अब क्यों बात आता है इफिशियंसी का, क्योंकि हमने जब ये मोटर की बात कर रहे थे तो देखो दो टाइप का एनर्जी होता है यहाँ से, एक होता है इनपुट एनर्जी और एक होता है आउटपुट एनर्जी। एक इनपुट एनर्जी, आउटपुट एनर्जी। अब जब आप इनपुट और आउटपुट ले रहे हो तो इसका मतलब यहाँ पे फिर एक नया क्वांटिटी हमें लाना पड़ेगा, क्योंकि इनपुट अपॉन आउटपुट क्या होगा, आउटपुट अपॉन इनपुट क्या होगा, उसे हमें डिफाइन करना होगा। समझ में आया? तो हम इसको फिर डिफाइन करते हैं, और फिर ये जो आउटपुट अपॉन इनपुट जो होता है वो हम एफिशिएंसी से डिनोट करते हैं कि भैया ये आपने, आप बताइए, आप एक बात जानते हैं कि मैं यदि इसको 220 जूल एनर्जी देता हूँ, इस मोटर को 220 जूल एनर्जी देता हूँ, तो क्या ये मुझे 220 जूल काम करके देगा? नहीं देगा, ये नहीं देगा। क्यों नहीं देगा?
क्यों नहीं देगा बताइए? क्योंकि ये हमारे थर्मोडायनेमिक्स का लॉ है, नेचर का लॉ है कि जितना एनर्जी आप किसी चीज़ को देते हैं उससे उससे जो है आउटपुट वो पूरी की पूरी नहीं देता है। ये आप हर जगह अप्लाई कर सकते हैं, हर जगह ये होता है। समझ में आया? और इसको आप प्रैक्टिकली भी सोच सकते हो। आप ये सोचो, एक जनरल मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ आपको कि आप मान लो कि आपने अपने घर से निकला, बिल्कुल सज सवर के निकले आपने, ठीक है, मतलब अपना बाल वाल जो है आ, पूरा फिट फाट करके आपने निकले और आप कहीं से घूम कर आए, मार्केट से घूम के आए। तो जब आप घूम कर आ रहे होंगे यहाँ पे, तो क्या जैसा आप निकले थे वैसा ही आओगे? नहीं ना। जबकि आप मान लो कि आप कार में ही गए, ठीक है, आपने कहीं भी नहीं वहाँ से निकला नहीं, कहीं भी नहीं निकला, तो भी क्या आप जैसा गए थे वैसे ही आओगे? नहीं आओगे ना। कुछ ना कुछ क्या होगा, कुछ ना कुछ आपके अंदर क्या हो जाएगा, या तो आपके अंदर धूल पार्टिकल्स आ जाएंगे, वो आपको नहीं पता चलेगा। आपके शर्ट पे कुछ भी आपके अंदर वो जो चेंजमेंट है वो होना ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हमारा ये सराउंडिंग का नियम है, सराउंडिंग का हमारा नियम है कि जितना आप चीज़ देते हो, जब उससे वर्क डन लेते हो तो वो कंप्लीट हमें हंड्रेड परसेंट नहीं दे सकता है, वो कुछ ना कुछ एनर्जी के फॉर्म में बाहर निकाल देगा। और नहीं निकालेगा तो फिर तो हम समझिए कि फिर तो हमारा, हम एनर्जी के बारे में इतना सोचते ही नहीं, ठीक है। तो ये इसके बारे में और डिटेल में आप थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ोगे, मैं यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में नहीं बात करूँगा। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि जितना हम इनपुट देते हैं उतना हमें आउटपुट नहीं मिलता है, उतना हमें आउटपुट यहाँ पे नहीं मिलता। ये हमारे एनर्जी का नियम है, हमारे थर्मोडायनेमिक्स का लॉ है। तो नहीं मिलता तो फिर हम इसको क्या बोलेंगे? यहीं से फिर एक टर्म आता है इफिशियंसी। हम क्या करते हैं, कोई भी डिवाइस को ख़रीदने से पहले हम उसकी इफिशियंसी देखते हैं कि भैया इसकी इफिशियंसी कितनी है। हमें पता है कि हंड्रेड परसेंट हम इसमें देंगे और वो हंड्रेड परसेंट काम करके दे दे, ऐसा नहीं हो सकता। यदि हम हंड्रेड जूल दे देंगे तो ये हमें हो सकता है, यदि बहुत ही ज़्यादा इफिशियंसी इसकी अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा इफिशियंट मशीन है, तो ये हमें सेवेंटी वो सेवेंटी जूल एनर्जी काम करके दे या सेवेंटी वोट एनर्जी काम करके दे हमें। थोड़ी ख़राब मशीन है तो हमें फिफ्टी करके कर, करके देगा, और ख़राब है तो ट्वेंटी फाइव देगा। तो मतलब यहाँ पे एक टर्म आया क्या, एफिशिएंसी, कि आपकी मशीन कितनी एफिशिएंसी, इसकी एफिशिएंसी कितनी है। तो इसी तरह से हम आप देखते हैं कि जब भी हम कोई इक्विपमेंट्स लाते हैं तो उसमें क्या लिखा रहता है, रेटिंग लिखा रहता है। क्या लिखा रहता है, रेटिंग। यदि फाइव रेटिंग है, फाइव रेटिंग का मशीन है तो इसका मतलब वो मोर इफिशियंट है, ज़्यादा इफिशियंट है। मतलब उसको यदि हम हंड्रेड जूल का एनर्जी देंगे तो हमें वो सेवेंटी वोट एनर्जी काम करके देगा, ठीक है, हम उसे यूज ले सकते हैं, ओके। और यदि कम रेटिंग होगा तो क्या होगा, कम रेटिंग होगा तो वो कंजम्पशन ज़्यादा करेगा और हमें आउटपुट कम देगा। तो मतलब हमें यदि सत्तर वाट का, सत्तर वाट का काम चाहिए, हम सत्तर वाट का मशीन लगाना चाहते हैं और हम ऐसा मशीन लाते हैं जो हंड्रेड परसेंट इफिशियंट है, फाइव स्टार का है, तो हमें उसके लिए कितना देना पड़ेगा, हमें सिर्फ हंड्रेड, हंड्रेड जूल देना पड़ेगा। यदि वहीं पे मैं सत्तर वाट ही काम चाहिए और मैं कोई ऐसा लाता हूँ जो ढाई रेटिंग का है या टू रेटिंग का है, इसकी मतलब एफिशिएंसी कम है, एफिशिएंसी, एफिशिएंसी कम है, इसका मतलब उसको अब आपको सत्तर वाट देना है ना, इसको सत्तर वाट देना है तो उसको आपको देना पड़ेगा कितना, वन फिफ्टी जूल क्या देना पड़ेगा आपको, एनर्जी देना पड़ेगा। वन फिफ्टी जूल आपको उसको एनर्जी देना पड़ेगा। मतलब अब हमारा क्या होगा, कंजम्पशन जो है वो ज़्यादा हो जाएगा, मतलब हमें बिल ज़्यादा आएगा, हमारे घर का बिल क्या आएगा, ज़्यादा आएगा। तो इस तरह से हम एनर्जी को सेव कर सकते हैं बाय दी एफिशिएंट मशीन से। और हम एनर्जी सेव करेंगे तो हमारा देश का क्या होगा, एनर्जी सेव होगा, पूरे देश का एनर्जी सेव होगा, ठीक है। पूरे देश का एनर्जी सेव होगा तो हमारे कम पावर प्लांट लगेंगे, और कम, क्योंकि देखो पावर तो उतना ही आ रहा है, पावर जो है प्लांट को तो जनरे अब पावर जो है वो जनरेट करना ही पड़ता है उतना। अब आप पे, आप पे डिपेंड है कि आप उसको किस तरह से high, highly efficient machine use कर रहे हो या लो एफिशिएंट मशीन यूज कर रहे हो। High, highly machine efficient use करोगे तो पावर जो पावर हाउस है वहाँ पे लोड किया जाएगा, कम जाएगा, तो उस तरह से फिर वो क्या करेंगे, जो प्रोडक्शन है वो कम कर देंगे। तो इस तरह से हम पूरे देश का एनर्जी भी सेव कर सकते हैं by the high efficient machine. तो चलिए हम अब एफिशिएंसी को डिफाइन कर लेते हैं। तो एफिशिएंसी, एफिशिएंसी इसको डिनोट किया जाता है नीटा, ऐसे लंबा सा एन को आप थोड़ा सा लंबा खींच दो, इसे हम नीटा पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये क्या, इसका फॉर्मूला क्या होता है, output, output upon input, output upon input होता है इसका फॉर्मूला, ये ध्यान रखिएगा, आउटपुट अपॉन इनपुट होता है। अब जबकि आप जानते हो, मैंने अभी पढ़ाया कि कोई भी मशीन जितना हम उसको देते हैं उससे कम ही आउटपुट हमें देता है, ठीक है, by the nature law, thermodynamics law. तो इसका मतलब आउटपुट हमेशा कम होगा, इनपुट ज़्यादा होगा। तो मतलब कि यदि न्यूमरेटर ज़्यादा हो, डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर कम हो और डिनोमिनेटर ज़्यादा हो, तो हमेशा वैल्यू क्या होता है, वन से कम होगा, क्योंकि ऊपर मान लो ऊपर दो है नीचे पाँच है, तो ये हमेशा क्या होगा, पॉइंट में आएगा। तो मतलब इसकी जो किसी भी मशीन की एफिशिएंसी होती है वो कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता है। और इसको हम और परसेंटेज में डिनोट करने के लिए हम क्या करते हैं, हम, हमें परसेंटेज में कन्वर्जन आता है तो हम output upon input into hundred से मल्टीपल कर देंगे तो हमें ये परसेंटेज में बताएगा, और हम यही यूज में लेते हैं ज़्यादातर। हम परसेंटेज में एफिशिएंसी कैलकुलेट करते हैं कि यदि हमारा मशीन पचास परसेंट एफिशिएंसी उस पर लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या है कि वो पचास परसेंट एफिशिएंसी है, मतलब उसको हम यदि हंड्रेड जूल का एनर्जी देंगे तो वो हमें कितना देगा, वो हमें फिफ्टी जूल का एनर्जी या फिफ्टी what का हमें एनर्जी कन्वर्ट करके देगा। मतलब हम इतना काम ले सकते हैं। यदि हमें कोई, हमें किसी, हमने किसी को 200 जूल का एनर्जी दिया, उसकी एफिशिएंसी है सत्तर परसेंट, तो हमें सत्तर से मल्टीपल करना होगा, ठीक है। तो ये दो जीरो से कैंसिल हो जाएगा, ओके। तो हमें ये दो जीरो कैंसिल हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस, ठीक है, 140 वाट का हमें क्या देगा, वो एनर्जी देगा। तो इस तरह से हम पता कर सकते हैं कि किसको कितना देंगे तो हम कितना हमें मिलेगा बाय दी एफिशिएंसी। तो output upon input into hundred से मल्टीपल कर देंगे तो हमें परसेंटेज में बताएगा एफिशिएंसी। समझ में आया? तो ये एफिशिएंसी का फॉर्मूला हो गया। चलिए अब हमने, अब हम इस पर कुछ क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन वाले सेशन में हम करेंगे तब हमें और क्लियरिटी होगा कैसे पावर कैलकुलेट होता है और कैसे कैसे और इस पर क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आई थिंक आपको हमने आज वर्क डन क्या होता है, पावर क्या होता है, एफिशिएंसी क्या होता है, ये सब हमने कैलकुलेट करा पाया। यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी क्या था, यहाँ पे वर्क डन जो, वर्क डन जो यहाँ पे किया जा रहा था पंप के थ्रू, हम जो एनर्जी दे रहे थे और इन किसके फॉर्म में दे रहे थे, इनपुट हो रहा था इलेक्ट्रिकल फॉर्म में, लेकिन आउटपुट क्या रहा था हमें मैकेनिकल फॉर्म में। तो इनपुट अपॉन आउटपुट आप ध्यान रख सकते हैं इसको। Okay, so thank you for watching dynamic education. फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, और नेक्स्ट सेशन में हम पढ़ेंगे कि application of heating effect, heat कैसे आता है किसी करंट के थ्रू। ओके, और फिर हम पढ़ेंगे उसके बाद रेटेड करंट वगैरह ऐसा पढ़ेंगे। ओके, सो थैंक यू। और यदि हमारा पढ़ाया हुआ अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा।